हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर रजनी वर्मा मेरे इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वाकत है आज हम बनाने जा रहे हैं पटैटो चीज सेंड्विच इससे पहले कि हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करें अगर आपको ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप सब्सक्राइब कर लिजिए और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आया है तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले मैं समग दे चाहिए वह यहां पर मैंने पांच आलू लिए है मीडियम साइज के मैंने ग्वाइल कर लिया है इसके अलावा हमें चाहिए धनिया गरम मसाला यह आप टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजेगा यहां पर मैंने लिया है पेकिंग पाउडर हाफ टीस्पून और लाल मिर्च और नमक यह भी आपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा ली सकते हूं वन टीस्पून मैंने आप लिया है रिफाइन और यह लगब मैंने एक कटोरी मैदा लिया है लगब यह 100-500 ग्राम के करीब है यह आप अपने आलों के अकॉर्डिंग कम जादा से भी आप ले सकते हूं तब हम सुरू करते हैं ने बराना सबसे पहले अपने मैदा मिलाएंगे मैदा को थोड़ा ख़ड़ा करके मिलाना है और इसका एक दो तियार कनना है अब ही इसमें आदा मैदा ही मिलाएंगे अभाफी मैना के जोग पड़ें तब मिलाएंगे पहले हम यह सारी शामघरी इसमेंड कर लेते हैं बताएकिय। सारी समघरी मेंने इसमे डाल दो है अब आप देखने के अब हमारो डीला है तो इसमें थोड़ा मेरा और एड़ करेंगे जिसका अच्छे से डो ट्यार ही जाएगा जैसे कि हम आटा अपने रोटी के तयार करते हूं बस वैसा ही हमारो चाहिए बिल्कुल अच्छे से तयार हो चुका है अब इसके आगे आपको क्या कर ला है मैं आपको बताती हूं इसमें मैंने थोड़ा सा मैदा दाल दिया है ताकि हमारो जुब्रों है इसमें चिपके लेहीं आप जाए तो आप थोड़ा सा ओयल भी लगा सकते हैं इसको हातों से थोड़ा फैलाना है इसमें अच्छे से फैला गिया है आप चाहिए तो बेलन भी यूज कर सकते हैं आप खलके हातों से आप बेलन का यूज करिए तो इसमें तूटेगी हमें इती वड़ी रूटी बना देंगी इसकी यह मैं एक प्लेट में निकाल देती हूं अब दूसरा दो है उसमें बेलना है थोड़ा सा मैदा पैले छड़क लीगे अप्से से फैला लीगे अर जैसे ह अब आप बेलन चलाना है अब हम अच्छे से बेली आ है अब आगे में जो करना है देखिए यह जो चीज है इसे हम इस तरिके से बाले इसे जो अच्छे से इसमें डाली आ है अब जो फहनी पहली रोटी बेली गी इसको इसको पर आठाने अब करेंगे चींजब अब इस तरीके उस्ट पर रूकों इस तरीके से इसको रोकों पर जोड़कों आठाने को प्रदों यह नबवश्चाओं यह पर शोंती यह जोंती कि यहां कोने से आप अच्छे से दबा दीजिए अब यह अच्छे से मैंने कोने से इनको चिपका लिया है हाथ सी दबाना है आपको अब कुछ नहीं करना अब इसको हम कट करेंगे हम यहां पर ट्राइंगल सेफ देंगे इसको किया हम परोगां को में है यह सारे मैंने कट कर लिए और इनको बिलकुल ज्याल से आंप आहिसता से बच्चों को तो बहुत ही जाला पसंद आते हैं आपके रेसिपी जिरू ट्राइ कीजेगा आप एर्य ट्राइब सो नन जया है कई इसने उस्थरा डाल दड़िए है कि दिशा में इसमें लाल नहींगे के बहुत करने से लो चांब देखु अब इसमें हम यह डाल देंगे अपने प다 swallowedनर पीडार तु अब इसमें हम यह डाल देंगे उसे दृति और यह आपको जो फ्लेम है लो टू मीडियम ही रखनी है यह जब थोड़ा से हलके से गोल्डन कलर के हो जाएंगे तो आप हम इने निकालेंगे हलका हलका कलर में आने लग जया है अभी हमारे बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुके हैं इन्हें हम निकाल लेंगे यह किसी आप टीसू पेपर पर निकाल लिए ताकि जो भी एक्स्ट्रॉयल होगा वह उसमें अब्सॉर्ब हो जाएगा जाएं है कितने कराएं कितने अच्छा लग रहे हैं बाखी सब हम इस तरह के से डी फ्राइ कर लेंगे को है कि कशकर बात